हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मुझे आसा है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे चलिए एक प्रस्न देखते हैं और भी भी आई प्रस्न है दोस्तों और मैट्रिक क्लास के चेप्टर 1 में 1.3 में इस प्रकार का प्रस्न पुछा गया है दोस्तों देखिएगा और इस प्रकार के संख्या को क्या करेंगे पहले लिखे लेंगे जदी क्या लिखेंगे दोस्तों जदी संभाव संभाव है तो माना संख्या इसको मान लिए जदी संभाव होगे तो माना ठीक है आप यहां क्या करेंगे दोस्तों ध्यान दिजीएगा अप यहां क्या क्या करना है कि आप करेंगे फिर पुर्णा मान लेंगे यहां मान करके लिखे लेंगे जो मान दिया रहता है माना की माना की रूट एन बराबर पी बटा क्यू ले लेंगे दोस्तों और यहां लिखेंगे जहां पी और क्यू क्या है दोस्तों पुनांग है क्या है पुनांग के ध्यान देजेगा पुनांक है अब पुनांक है है ना अबर कीवू इज नॉट इकोल जीरू ठीक है ये हर है ये अंस है तो कभी भी हर जीरू नहीं होना चाहिए इस पर ध्यान रखिएगा दोस्ट इस पर ध्यान रखिएगा ठीक है उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे कि अब इहां तो हमने लिखा और कुछ सरती हैं जिसके एक हो जाएगा तो हम इसको लिख सकते हैं यहां लिख सकते हैं जिसमें एक के अला में कोई उभयानिस्ट गुणान खांड नहीं है है नहीं है ध्यान रखिएगा कि इसमें पी और क्यू में एक के अला में कोई उभयानिस्ट गुणखंड नहीं है अब क्या करेंगे दोस्तों जो यह माने हैं इसको यहां लिख देते हैं इसको तिर्शा तिर्शी गुणा कर लेजें तिर्शा तिर्शी गुणा करिएगा तो तो क्या हो जाएगा पी एक में पी से तो पी आई से से इसमें करिएगा कितना हो जाएगा रूट एन अक्यू हो जाएगा ठीक है अब क्या करिएगा दोस्तों दोनों तरफ दोनों तरफ वर्ग करने पर दोनों तरफ वर्ग करने पर ठीक है बर करते हैं तो यहां तक पी के स् स्कूर हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा दोस्तों पी स्कूर तो पी स्कूर रहेगा ही रहेगा और यह रूट है स्कूर से कंसिल हो जाएगा और क्यू स्कूर हो जाएगा क्या हो जाएगा इन हो जाएगा और क्यू स्कूर हो जाएगा इस समिक्रण एक बना लेजिए ठीक इसमें भाग लगेगा तो जिसमें भाग लगता है उसको का करता है विभाजित करता है तो यहां क्या लिख सकते हैं लिख सकते हैं एन एन पी एसक्वाइर को विभाजित विभाजित करता है ठीक है विभाजित करता है जब एन पी एसक्वाइर को विभाजित करता है तो एन ही पी को विभाजीत करेगा यह विभाजीत करता है ठीक है करता है फिर यहां लेखेंगे दोस्तों माना माना की आप पी बराबर कुछ ले लेते हैं कुछ भी ले ले लेजिए उसके साथ एन होना चाहिए तो ले लेते हैं की एन ले लेते हैं दोस्तों ठीक है जहां के एक धौन पुनांग है ये ध्यान रहे कि जो है के लिए है अब ध्यान रखिएगा जो यहां रहेगा वो इसके साथ आप मान सकते हैं पी बराबर ले सकते हैं लेकिन यहां जो के लिया गया है आप जो मर्जी ओ ले सकते हैं न, क्या लेंगे, यहां जो लेंगे, जैसे अभी हमने लिया है P और Q, तो पी कु को छोड़ कर बाकि कुछ भी यहां की के जगा पर आप ले सकते हों, और कोई भी लेटर ले सकते हूं, और कोई दिकत नहीं हैं, अब बना सकते हैं बिल्कुल असानी से बना सकते हैं दोस्तों बिल्कुल असानी से अब क्या करना है दोस्तों पी का मान हमने जो रखा है यह न यह क्या करेंगे दोस्तों कि समिकरण एक में रखे लेंगे ठीक है यहां क्या करेंगे कि लिखेंगे पी का मान भी लिख सकते हैं यहां लिख सकते ह एक में रखने पर, तिकh metadata अब रखिए, जहाँ P है वहाँ आपको QN रखिए QN हमने रखा, इसके जगह पर उसके सीर पर कहा है? SQ है, आप ब्राबर बे N आप Q SQ है या आप इसको SQ करेंगे दो K SQ, फिर N SQ हो जाएगा ध्यान दिजेगा और फिर यहाँ N Q² हो जाएगा तो इसमें कोई गो एन है, यह गो है, इसमें दू गो एन है यहाँ आईसे भी लिख सकते हैं K² और N इंटु N लिख सकते हैं लिखेंगे न, बराबर N और Q² लिख सकते हैं N से यह N cancel हो जाएगा, होगा कि नहीं हो जाएगा अब K square N बराबर क्या हुआ Q square ध्याम दिजेगा अब क्या मज़किया K square N बराबर Q square यानि गुणा में क्या है अभी N है तो N किसको विभाजित करेगा तो यहां क्या लिखेंगे यहां लिखेंगे N Q square को विभाजित करता है फिर यहां लिखेंगे N Q को जब S square को करता है तक N Q को विभाजित करता है अब यहां तक हमने आया कोई doubt है नहीं तो जो मैंने माना है यहां आपका यहां हमने लिया है इसको समिकरण हम क्या ले लेते हैं इसको समिकरण ले ले लेते हैं यहां आप लिख देते हैं दोस्तों कि समिकरण एक अबर दो से अस्पोस्ट है की P तथा Q दोनो एन से बिभाज्य हैं जो की हमारी मानियता जो हमारी मानियता की P Q में एक के अलावें कोई उभयनिष्ट उभयनिष्ट गूणन खंड नहीं है काहें जी दोस्तों कि ये बिपरीत है इसलिए इसलिए कि हमारा यह मानना है की रूट एन बराबर P बटा Q गलत है गलत है अता यानि बिरुद भास है अता रूट एन एक परीमेय संख्या है ठीक है न दोस्तों इस परकार आप बना सकते हैं निधालक बना सकते हैं और ऐसे ही दोस्तों क्या कर सकते हैं आप रूट 2 का रूट 3 का रूट 5 का रूट 6 रूट 7 रूट 8 रूट 10 इस प्रकार की संख्या का सबका इसी पर निकाल सकते हैं यानि जहां एन हैं वहाँ इस संख्या को अपर रह करके निकाल सकते हैं ठीक है चलिए बहुत बहुत धनिया बाद फिर अगले वीडियो में नोग में लेंगे